हेलो गेमर्स, आ चुका है संडे और मैं भी लेकर आ चुका हूँ 10 New Games. लेकिन इस बार बहुत हाई एक्सपेक्टेशंस मत रखना कि बहुत कमाल के गेम्स रहने वाले हैं। गेम्स ज़्यादातर एवरेज ही रहने वाले हैं। चलिए तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारी लिस्ट का पहला गेम है बैलून्स टीडी बैटल्स 2। ये एक बहुत बेहतरीन टावर डिफेंस गेम है जो कि बाकी जो टावर डिफेंस गेम्स हैं उनसे बेटर होने वाला है। और ऐसा इसलिए क्योंकि इसमें one on one real time online battles होने वाली है, जिसमें आपको अपनी बेहतरीन मंकी टावर्स की टीम बनानी रहेगी और साथ ही एक हीरो को भी सिलेक्ट करके अपोनेंट टीम के साथ वन ऑन वन कॉम्पिटिशन में उतरना रहेगा। और इसके लिए sniper monkey, submarine monkey, mortar monkey, super monkey, ninja monkey ऐसे 18 टावर्स मिल जाएंगे अनलॉक करने और 4 टाइप के हीरोज भी हैं। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ भी वन ऑन वन प्ले कर सकते हैं क्रिएट मैच करके। तो टावर डिफेंस गेम पसंद है तो इसे मिस मत करना। चलिए बढ़ते हैं सेकंड गेम पे जो है लिनेज टू एम। ये तो अपनी लिस्ट का बेस्ट गेम रहने वाला है, नो डाउट। ये एक MMORPG रहेगा जिसमें human, elf, dark elf, orc और ड्वार्फ के कैरेक्टर से प्ले कर सकते हैं और इसके ग्राफिक्स और गेम प्ले एक्सपीरियंस बहुत बेहतरीन रहेगा। साथ ही जो कट सीन्स चलने वाले हैं वो भी कंसोल क्वालिटी वाले रहेंगे, और हो भी क्यों ना, क्योंकि ये गेम 4K अल्ट्रा HD में अवेलेबल है जो कि प्रेजेंट में हाईएस्ट है मोबाइल डिवाइसेस के लिए। तो गेम तो बहुत तगड़ा है। वैसे एक दो हफ्ते पहले लिनेज डब्ल्यू भी आया था जो कि कुछ खास पसंद आया नहीं किसी को। खैर आ जाते हैं अपन इसकी डाउनलोड प्रोसेस पे। तो प्ले स्टोर पर तो not available for your country आएगा, तो कमेंट वाली लिंक से डाउनलोड कर लेना। और हाँ, कोई वीपीएन की नीड नहीं है, इंस्टॉल करना, इंटरनल डाटा भी डाउनलोड कर लेना और प्ले करना स्टार्ट कर देना। चलिए बढ़ते हैं थर्ड गेम पे जो है प्योर स्नाइपर। भाई कभी मन में ख्याल आया है ये गेम रीमास्टर्ड होके प्ले करने मिल जाए जीटीए ट्रायोलॉजी जैसे ही?
नहीं।
तो ये होने वाला है एक completely same to same game, बस ग्राफिक्स बेटर हो चुके हैं स्नाइपर थ्री डी से। गेम का कॉन्सेप्ट वही सेम रहने वाला है। गिवन टारगेट्स को एलिमिनेट करना रहेगा, जिसके लिए weapons like sniper, assault rifle, shotgun और पिस्टल में बहुत सारी वैरायटी मिल जाएगी परचेज करने। और मिशंस होने वाले हैं campaign, boss battle, man hunt और कॉन्ट्रैक्ट्स। और ऑनलाइन के लिए प्लेयर वर्सेस प्लेयर बैटल तो है ही। तो अच्छे ग्राफिक्स वाला स्नाइपर गेम ढूंढ रहे हो तो ये एक नया ऑप्शन निकल के आया है। चलिए बढ़ते हैं फोर्थ गेम पे जो है डेड क्रशर। ये भी एक टाइम किलर गेम रहने वाला है जो कि वन फिंगर कंट्रोल वाला रहेगा और अपना कैरेक्टर ऑटो एम कर लेगा ज़ॉम्बीज पर जैसे ही अपन उसे एक ही जगह पर रोकेंगे। गेम की स्टोरी और ऑब्जेक्टिव रहने वाली है कि एक वायरस सब जगह फैल चुका है जो कि लोगों को ज़ॉम्बी बना रहा है। अब अपन पार्ट रहते हैं एक स्पेशल फोर्स के और उस फोर्स में अकेले अपन ही सर्वाइव कर पाए। तो अपन को अब बाकी बचे हुए सर्वाइवर्स को ढूंढना है और ज़ॉम्बीज को मारना है, जिसके लिए 100 से भी ज्यादा टाइप ऑफ वेपन्स मिल जाएंगे। और हाँ, हर लेवल के एंड में बड़े बड़े बॉसेस से भी फाइट लेनी है। चलिए बढ़ते हैं फिफ्थ गेम पे जो है फिगर फैंटेसी। ये एक टर्न बेस्ड गेम होने वाला है जिसके ग्राफिक्स अच्छे देखने मिल जाएंगे। गेम में डिफेंडर्स, वैनगार्ड्स, मिलिटरिस्ट, हेल्पर्स और स्पेशलिस्ट, ये सभी टाइप में टोटल 59 कैरेक्टर्स मिल जाएंगे प्ले करने और अनलॉक करने। वैसे गेम में secret tour, the big three, nightmare, brawl club, बहुत कुछ अनलॉक होता जाएगा जैसे जैसे आप स्टोरी में प्रोग्रेस करते जाएंगे। और गेम में ऑटो बैटल वगैरह का भी ऑप्शन मिल जाएगा। और हाँ, 1.5 पॉइंट साइज़ के बाद गेम में इन गेम 1800 MB के लगभग का एक रिसोर्स पैक भी डाउनलोड करना रहेगा। वैसे इस टाइप के टर्न बेस्ड गेम्स मुझे खास पसंद आते नहीं है, क्योंकि ज़्यादा कुछ करना रहता नहीं है इनमें, बस हाई क्वालिटी कट सीन्स वगैरह सही लगते हैं इसमें। चलिए खैर पढ़ते हैं सिक्स्थ गेम पे जो है ओनिगिरी हीरोज। ये अपनी लिस्ट का सेकंड MMORPG होने वाला है, जो कि सेट है मिथिकल एंशिएंट जापान पर, जिसमें आप वर्ल्ड वाइड प्लेयर्स के साथ एक्सप्लोर करने वाले हैं ओनिगिरी को, जहां जापान की कुछ एंशिएंट बिल्डिंग्स वगैरह देखने मिल जाएंगी जो कि फेमस है वहां पर। गेम एक्शन पैक्ड होने वाला है, ट्रैवल करने के लिए हॉर्सेज वगैरह मिल ही जाएंगे और गेम में वेपन्स भी एट टाइप के होने वाले हैं, जैसे स्वॉर्ड्स हो गई, ट्विन ब्लेड्स वगैरह, और साथ ही प्लेयर्स की स्किल्स वगैरह भी अपग्रेड कर सकते हैं। वैसे मुझे ये गेम बिल्कुल पसंद नहीं आया क्योंकि ग्राफिक्स बहुत अजीब टाइप के थे। और यार अगर अपन फाइव जी बी का डाटा खर्च करके कोई गेम डाउनलोड करते हैं तो ऑब्वियसली सेवन नाइन टू और मार्वल फ्यूचर रेवोल्यूशन के लेवल का एक्सपेक्ट करेंगे, और इसके ग्राफिक्स तो
तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया।
खैर न्यू MMORPG था तो ऐड कर दिया लिस्ट में। चलिए बढ़ते हैं सेवेंथ गेम पे जो है डाउनहिल स्मैश। ये एक बहुत तगड़ा टाइम किलर गेम है जो कि वन हैंड कंट्रोल वाला होने वाला है। गेम का फंडा एकदम सिंपल है, रास्ते में जो भी आए उड़ा दो, बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, पीछे एवलांच आ रहा है, उससे तेज चलना है अपन को, और रास्ते में परेशान करने के लिए ज़ॉम्बीज और बॉसेस तो हैं ही, तो उसके लिए machine gun, shotgun, chainsaw, drones ये सब लगा के अपनी मशीन को और पावरफुल कर लो और उन्हें अपग्रेड भी कर सकते हैं। तो गेम बढ़िया है, ट्राई दिया जा सकता है। चलिए बढ़ते हैं एट्थ गेम पे जो है सिमुलेटर पार्किंग। ये कार सिमुलेशन गेम है जिसमें थ्री मोड्स अवेलेबल हैं। कैरियर मोड जिसमें स्टार्टर, हार्ड और हार्डकोर में टोटल 36 लेवल्स कंप्लीट करनी रहेंगी। फिर आता है ड्रिफ्ट मोड जिसमें हाई स्कोर करके पैसे कमाने रहेंगे न्यू कार्स वगैरह परचेज करने के लिए। और फिर आता है फ्री मोड जिसमें फ्रीली पूरे मैप को एक्सप्लोर कर सकते हैं और हाँ ग्राफिक्स भी अल्ट्रा तक सेट कर सकते हैं और कंट्रोल्स भी फोर टाइप के रहेंगे। तो कार सिमुलेटर गेम पसंद है तो ये कुछ नया आया है। चलिए बढ़ते हैं नाइन्थ गेम पे जो है गेम ऑफ फिजिक्स। ये भी एक डिसेंट सा गेम है जिसमें डेवलपर्स ने ट्राई किया है आपकी टेक्स्ट बुक को गेम में डालने का, मतलब इसमें हिस्ट्री, साइंस और मैथ्स तीनों सब्जेक्ट कवर करने का ट्राई किया है। जैसे हिस्ट्री वगैरह में आप वर्ल्ड वॉर टू की स्टोरी प्ले कर सकते हैं और वॉर वगैरह जीतने के बाद ट्रीटी वगैरह साइन करनी रहती है। वैसे ही साइंस में न्यूटन का कॉन्सेप्ट मिल जाएगा जहां आपको एक गार्डन में तीनों लॉ ऑफ मोशंस पता करने रहेंगे और मैथ्स का पाइथागोरस थ्योरम वगैरह का यूज़ करना रहेगा। तो ये एक अच्छी अप्रोच है डेवलपर्स की, तो ट्राई दिया जा सकता है। चलिए आते हैं लास्ट गेम पे जो है समुराई ब्लेड। ये भी एक time killer auto battle game रहेगा जिसमें बैटल्स, मैच, रेड और एडवेंचर जैसे मोड्स मिल जाएंगे जो कि अनलॉक होते जाएंगे जैसे जैसे आप एडवेंचर कंप्लीट करते चलेंगे। गेम में डिफेंस, अटैक, डीबफ की एक तगड़ी टीम बना के बैटल में भेज दो जहां आपको कैरेक्टर्स की पावर्स वगैरह सही टाइम पे यूज करनी रहेगी। और भाई थोड़े बहुत नहीं, 46 टाइप ऑफ कैरेक्टर्स मिल जाएंगे प्ले करने और अनलॉक करने, जिनकी सबकी अपनी यूनिक स्किल्स और पावर्स रहने वाली है। चलिए that's it for today guys. और I know इस बार के कुछ खास गेम तो थे नहीं, पर जो भी न्यू था वो मैंने ट्राई किया है इसमें कवर करने का। चलिए खैर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही।
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.